हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए फिर से एक बार constipation की प्रॉब्लम के लिए ये वीडियो लेके आए हैं। constipation का मतलब क्या है कि मोशन का डेली रेगुलरली एक ही टाइम पे ना होना, मोशन जो सुबह होता है उसका फ्री नहीं होना और उसके लिए बहुत ही मेहनत करना, पेट में लगातार दर्द बने रहना, दो से तीन दिन में एक बार मोशन होना, या फिर बहुत ही पानी वगैरह पीने के बाद अपने इंटेस्टाइन को या गट को बहुत ही स्टिमुलेट करने के बाद, प्राणायाम करने के बाद, मतलब इतना सब कुछ करने के बाद मोशन का थोड़ी ही मात्रा में आना, पूरी तरह से खुल के जो आपके स्टमक में एक लाइटनेस की फीलिंग देना चाहिए वैसी फीलिंग ना हो और उसमें लगातार ये इच्छा बनी रहे कि ये पूरी तरह से क्लीन नहीं हुआ है। या फिर constipation या आईबीएस एक इस तरह से भी है कि दो से तीन बार मोशन होना, खाना खाने के तुरंत बाद ऐसा लगना कि मोशन जाने की इच्छा है, ऐसा महसूस होते रहना लगातार, ये ये सभी तरह की ये जो हैं जो भी अभी कैटेगराइज किए हैं हमने, इसको हम constipation या हिंदी में कब्ज़ की कैटेगरी में रखते हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसके लिए जब ये इतना सारा ये सब कुछ है तो अब बहुत सारी चीज़, अब क्या-क्या इसके रीज़न हैं, तो इसके बहुत सारे रीज़न हैं। इसका मेन रीज़न है आजकल का बदलता हुआ लाइफ स्टाइल। आज रात में दिन है और दिन में रात है, मतलब देर रात से सोना और सुबह जल्दी नहीं उठना। हमारी बॉडी में भी एक सर्केडियन रिदम या बायोलॉजिकल क्लॉक काम करता है, जिसमें फोर टू सिक्स जो है हमारा इंटेस्टाइन एक्टिवेट होता है। पूरे दिन में जो फूड खाया है उसको रात में लिवर एसिमिलेट करता है इलेवन टू थ्री, फिर फोर ओ क्लॉक से सिक्स ओ क्लॉक तक गट का टाइम या लार्ज इंटेस्टाइन का टाइम स्टार्ट हो जाता है कि जो डाइजेस्ट हुआ है उसको अंदर उसने एब्जॉर्ब कर लिया है और अनडाइजेस्टेड फूड को या जो भी है स्टूल की फॉर्म में बाहर निकालने के लिए अब आपकी जो कोलोन है वो रेडी है। तो अब उस कोलोन के एक्टिवेशन का जो टाइम है वो है मॉर्निंग फोर टू सिक्स, यानी वात का टाइम, वात का काल है वो, जिसको हम कि ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। इसीलिए आयुर्वेद के ग्रंथों में लिखा हुआ है कि ब्रह्म मुहूर्त में ये विचार करके उठे कि पहले दिन का खाया हुआ अन्न जीर्ण, जीर्ण मतलब पक गया है, यानी डाइजेस्ट हो गया है या नहीं हुआ है, और ये सोच के अपने बेड को छोड़ दें। और मतलब इस जो भी मल की क्रिया होती है या शौच की क्रिया होती है, मतलब इस टू, इसके लिए आप लोग फिर टॉयलेट के लिए मतलब वॉशरूम में जाएं, ये सोच के उठना है। तो अब यानी कि आपकी स्लीप कितनी इम्पॉर्टेंट है तो पहली चीज़ हो गई स्लीप, कि सही टाइम पे सोना है रात में और सही टाइम पे सुबह उठ जाना है, एटलीस्ट छः बजे से पहले पहले, कि आपकी इंटेस्टाइन उस एहसास को या उस एक्टिविटी को भूलने ना पाएँ और उनको रेगुलर एक पर्टिकुलर टाइम पे इवैक्यूएट करने की हैबिट बनी रहे। तो यही आपके एक रूटीन में ये कितना अच्छा सा एक रूटीन है कि डेली ठीक टाइम पे सोना है, फूड की प्रॉपर डाइजेशन और एसिमिलेशन के लिए, साथ ही साथ स्टूल के इवैक्यूएशन के लिए, जिसको हम मल क्रिया कहते हैं। और दूसरी चीज़ है आपका फूड, आहार, और तीसरी चीज़ है आपका विहार यानी लाइफ स्टाइल। अब इस चीज़ के लिए आपका आहार कैसा हो फ्रेंड्स? अब आहार में जिन लोगों को इस तरह का प्रॉब्लम है कि कोई कभी-कभी ये बाय बर्थ भी होता है, कुछ लोगों को हेरिडिटी से भी ये चीज़ें मिलती हैं, कभी-कभी लाइफ स्टाइल जनरेटेड भी होता है। कभी-कभी धीरे-धीरे आजकल सब बच्चे हॉस्टल्स वगैरह में पढ़ते हैं तो वहाँ पर रिफाइंड फूड और एडल्टरेटेड फूड बहुत ज़्यादा मिलता है, जैसे मैदा का बना हुआ रोटी वगैरह, बहुत ही फाइन पाउडर्ड आटे की मशीन में सिकी हुई चपाती वगैरह वहाँ पर रहती हैं और फूड की क्वालिटी भी उतनी अच्छी नहीं होती है, फाइबर और रफेज भी उतना अच्छा से नहीं मिलता है। फिर भी जो लोग भी मैनेज कर सकते हैं अपनी इस डाइट को, तो वो कैसे मैनेज करना है कि अपनी डाइट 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 में फाइबर्स को ऐड करें, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स को ऐड करें, फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स को ऐड करें। फ्रूट्स हमें बहुत सारा फाइबर देते हैं और विटामिन देते हैं और मिनरल्स देते हैं। और ड्राई फ्रूट्स भी, जिसमें खजूर हो गया, अंजीर हो गया, किशमिश हो गई, मुनक्का यानी द्राक्षा हो गए, तो ये सब हम पेट को बहुत ही अच्छा सा रफेज यानी फाइबर देते हैं और इनमें वाटर को एब्जॉर्ब करने की भी कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है और ये हेल्प करते हैं आपके इंटेस्टाइन में ये जो मोशन की क्रिया है इसको रेगुलेट करने के लिए। तो आप अपने फूड पे भी ध्यान दीजिए, जहाँ तक है आप एक राइट अमाउंट में, राइट मैनर में, राइट जो हमारे सोचने का ढंग है यानी खुश होके बहुत अच्छे से right amount of food at the right place और राइट काइंड ऑफ डाइट। देखिए कितने सारे राइट हो गए इसमें कि ये सब मिला के आपको एक अपनी बहुत ही प्रॉपर डाइट तैयार करनी है। इसमें हम लोग अपने पेशेंट्स को भी बोलते हैं कि द्वि अन्न काल यानी दो टाइम खाना जो पका हुआ कुक्ड फूड है वो दो बार खाना बस है, और एक टाइम पे आपको एक हैंडफुल ऑफ ड्राई फ्रूट्स लेने चाहिए, यानी मॉर्निंग में सुबह उठ के जैसे छः से सात भीगे हुए बादाम, एक से दो भीगे हुए अखरोट और आठ से दस काली किशमिश। इनका, इनको रात में सोक कर दीजिए, मॉर्निंग में बादाम और अखरोट के छिलके उतार दीजिए और किशमिश का पानी पी के उसे ऐसे ही चबा चबा के आप खा सकते हैं। और उसके बाद टेन टू इलेवन के बीच में आप अपना एक ब्रंच जैसा, यानी पूरा का जो आपका लंच है वो ले सकते हैं, जिसमें आप हाई फाइबर राइस जैसे रेड राइस हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और डिफरेंट काइंड की वेजिटेबल्स, दाल, बटर मिल्क और मिस्सी रोटी, इस तरह की पूरी एक अच्छी बैलेंस डाइट आप लीजिए जो full of carbs, fats, good quality of protein और साथ ही साथ बहुत अच्छे मिनरल्स और फाइबर्स जिसमें हो, तो वैसी आप एक डाइट यूज़ करिए। फिर आप उस फूड को डाइजेस्ट होने के लिए एक पूरा टाइम दीजिए। ये नहीं है कि एक खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ उसके बाद आपने दोबारा फिर से एक डेढ़ घंटे में, दो घंटे में खाना शुरू कर लिया। आराम से उसको खाने को, फूड को जो आपने लिया है टेन टू इलेवन के बीच में, एक थ्री ओ क्लॉक तक का एक पूरा एक अच्छा सा टाइम दीजिए। उस टाइम फ्रेम में वो आपकी पूरी डाइजेशन की एक्टिविटीज़ प्रॉपरली होंगी। थ्री ओ क्लॉक आप थोड़े से कुछ सीजनल फ्रूट, बनाना हो गया, एप्पल हो गया, पपाया हो गया, गुआवा हो गया, अगर एसिडिटी नहीं रहती है तो बहुत सारे सिट्रस फ्रूट्स हो गए, गर्मियाँ हैं तो मेलन्स हो गए, तो इस तरह का फ्रूट आप लीजिए। और इवनिंग में थोड़ा इवनिंग वॉक करने के बाद in between six to seven आप अपना एक फिर से एक अच्छा सा पूरा मील जिसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स और जो भी आप सब्ज़ी, फुल्का या फिर दाल राइस सब्जियां आप खाते हैं, वो एक सेवन ओ क्लॉक तक आप फिनिश कर लीजिए। तो ये एक अच्छा रूटीन कहा जाता है। इसमें आप थोड़ा सा अपने जॉब के टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग और अपने रूटीन के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकते हैं, पर मेनली आप वीक में फाइव टाइम्स तो इसी टाइम टेबल पे अगर स्टक हो जाएं, अच्छे से इसको फॉलो करें, तो ये प्रॉब्लम बहुत हद तक सॉल्व की जा सकती है। अच्छा, अब अब थर्ड आ गया कि मेडिसिन। तो फ्रेंड्स, इसमें हम लोग बहुत सारे लोगों को ये पता भी होगा कि त्रिफला का पाउडर एक चम्मच गर्म पानी के साथ लेने से भी constipation की प्रॉब्लम ठीक होती है। और साथ ही साथ अगर त्रिफला किसी को नहीं भी सेट होता है तो अविपत्ति का चूर्ण भी हम देते हैं, तो वन टीस्पून जिनको पित्तज constipation है, गर्म पानी में मिला के लेने से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व होती है। और नहीं तो बहुत सारे लोगों को कफ वगैरह की वजह से जैसे रहता है तो गर्म पानी में थोड़ा सा जिंजर के पीसेस बॉईल करके और जब वो थोड़ा नॉर्मल ल्यूकवार्म रह जाए तो उसमें थोड़ा सा हनी मिला के लेने से भी constipation की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। तो आप इन सब चीज़ों को फॉलो करिए और एक हेल्दी लाइफ स्टाइल मेंटेन करिए और constipation की प्रॉब्लम से छुटकारा पाइए। Thank you.